हाय दोस्तों, मेरा चैनल पे आपका स्वागत है। देख लीजिए, मैं आज baigan और आलू का और टमाटर और बीम का भाजी बनाने वाला हूँ, जो मैं प्योर वेज बनाने वाला हूँ दोस्तों। इसमें लहसुन प्याज बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ दोस्तों। देख लीजिए, मैं कढ़ाई पे तेल डाल के जीरा छोंक दिया हूँ। और जो baigan लिया हूँ दोस्तों, वो हमारा महाराष्ट्र तरफ में मिलता है, एकदम छोटा छोटा baigan आता है दोस्तों। वही baigan का मैं आपको रेसिपी बना कर दिखाने वाला हूँ। और उसका साथ मैं आलू लिया हूँ एक, और उसका साथ बीम लिया हूँ, जो बीम भाजी होता है, और दो दो टमाटर लिया हूँ दोस्तों। देख लीजिए मैं कैसे बनाता हूँ। कढ़ाई पे तेल दे के मैं जीरा का छोंक दिया हूँ। वो जीरा का छोंक में बनाने वाला हूँ मैं, इसमें प्याज लहसुन देने वाला नहीं हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये ऐसा टाइप का हमारा महाराष्ट्र में छोटा छोटा baigan है। मैं इसको लंबा लंबा करके काट लिया हूँ। इतने ही टाइप का होता है, ये छोटा छोटा होता है एकदम। उसको छोटा छोटा करके दो दो, एक baigan का चार फल्ला किया हो दोस्तों, तो आप समझ लीजिए कितना छोटा था। मैं आपको कभी वीडियो में आप कमेंट करिएगा तो मैं आपको वो baigan आपको दिखा दूंगा। कभी मैं आपको कट करते हुए नहीं दिखाया, आप कमेंट करिएगा तो मैं आपको दिखा देगा जब हमारे महाराष्ट्र में कैसे baigan मिलता है। बहुत टाइप का baigan मिलता है हमारे महाराष्ट्र में। देखिए मैं नमक डाल रहा हूँ, एकदम सूखा भाजी बनेगा दोस्तों। एक चम्मच और थोड़ा सा लिया हूँ, आधा चम्मच भी नहीं दोस्तों, उससे भी कम। एकदम कम मसाला में बहुत अच्छा सब्जी बनता है। आइए छोटा वाला जो baigan होता है दोस्तों, बहुत टेस्टी होता है। ये हल्दी पाउडर है दोस्तों, वो आधा चम्मच लिया हूँ, बहुत टेस्टी बनता है। ये इधर का baigan जो है ना महाराष्ट्र में, हमारा महाराष्ट्र में जो भी baigan सब मिलता है बहुत टेस्टी होता है। आप महाराष्ट्र में आए होंगे तब ये भाजी आपको मिलेगा तो आप खाइएगा, तो आपको बहुत, जो महाराष्ट्र में देख रहा है तो, तो खाता ही होगा, जो बाहर से देख रहा है दोस्तों वो तो नहीं खाता होगा। लेकिन ऐसा नहीं, आजकल सब जगह में सब कुछ मिलता है, तो आपको मिलता है तो आप बना के खाइएगा। ये baigan बहुत टेस्टी होता है। तो आज, आज मैं ये baigan का रेसिपी, आपको baigan का रेसिपी मैंने नहीं दिया था, ये छोटा वाला baigan का, तो मैंने सोचा इसका भी रेसिपी दिया जाए। और दोस्तों मैं वीडियो एक दिन छोड़ छोड़ के बनाता हूँ। जो मैं वीडियो छोड़ने का मेरा टाइमिंग है बारह से दो बजे का बीच में मैं वीडियो छोड़ूंगा, छोड़ता हूँ दोस्तों। और जो फेसबुक पेज से देख रहे हैं दोस्तों, उसमें मैं बारह से तीन बजे का बीच में वीडियो छोड़ता हूँ, उसमें भी एक दिन छोड़ के डालता हूँ, मतलब वीडियो छोड़ता हूँ दोस्तों। और जो फेसबुक से देख रहे हैं उनको बहुत बहुत thank you, और जो यूट्यूब से देख रहे हैं उनको भी बहुत बहुत thank you. और जो यूट्यूब में लाइक किया है उनको बहुत बहुत thank you, और जो फेसबुक में पूरा वॉच किया है वीडियो उनको भी बहुत बहुत thank you. देखिए मैं मिर्ची पाउडर डाला दोस्तों, एक चम्मच और थोड़ा सा लिया, ज़्यादा नहीं। मैं इसमें हरा मिर्ची बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ, आपको देना है तो आप दे सकते हैं, लेकिन मैं हरा मिर्ची नहीं दे रहा हूँ कि मेरा बच्चा को मुँह में आता है तो उसको प्रॉब्लम होता है, इसलिए मैं हरा मिर्ची नहीं दे रहा हूँ। और देखिए धनिया पाउडर दिया मैंने, एक चम्मच दिया हूँ धनिया पाउडर। अब इसको अच्छे से फ्राई करेंगे दोस्तों, थोड़ा पानी डाल देंगे क्यों मसाला जलना नहीं चाहिए। और देखिए टमाटर मैंने बड़ा सा एक टमाटर लिया हूँ, तो आपको ऐसे ही मसाला को अच्छे से फ्राई कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें पानी डालने का है।
और दोस्तों आप यूट्यूब से देखते, फेसबुक से देखते, पूरा वीडियो वॉच करिएगा दोस्तों प्लीज़। और मेरा चैनल वायरल करवा दीजिएगा दोस्तों प्लीज़। मेरा चैनल पे व्यूअर्स एकदम नहीं है, एक दो व्यूअर्स है। प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल को पूरा वॉच करिएगा। देखिए इसको आपको एकदम कमती मसाला में ये सब्जी बनेगा दोस्तों, अब बहुत स्वाद बनता है ये सब्जी। इसको अभी ढक देंगे पाँच मिनट के लिए, कम आँच कर दीजिएगा, नहीं तो मसाला पानी नहीं डाला ना जल सकता है, इसलिए आप थोड़ा कम ही कर दीजिएगा आँच। अभी इसको हम पानी डालेंगे दोस्तों, हम थोड़ा हिला के। मैं भाजी उजी का रेसिपी देता हूँ दोस्तों, इतना नहीं देता हूँ, ज़्यादा नॉन वेज नॉन वेज का ही देता हूँ। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा जब आपको किससे भाजी चाहिए। जो मैं खाता हूँ दोस्तों मैं बना के ज़रूर आपको दिखाने वाला हूँ, लेकिन कोई कोई चीज़ मैं नहीं खाता हूँ तो आप लोग बोलेंगे वो भी बना के दिखाओ तो शायद मैं बना नहीं सकता हूँ, तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। ऐसा बहुत चीज़ है जो आदमी बहुत कुछ नहीं खाता है, नॉन वेज खाते हैं हम, वेज भी खाते हैं दोस्तों, तो आप वो सब में कुछ मांगेंगे तो मैं दे सकता हूँ। और मैं कुछ नहीं दे पाया तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। आप लोग गुस्सा मत होइएगा जो आप ऐसे बोलते आप बना के दिए नहीं। वो जो चीज़ मैं बना मतलब मुझे, मैं जो चीज़ खाता हूँ मैं आपको ज़रूर बना के दूँगा। लेकिन आपको पता है मैं नॉन वेज भी खाता हूँ, वेज भी खाता हूँ, क्योंकि मैं वीडियो में सब डाल रहा हूँ तो मैं खाता ही हूँ ना, तो इसलिए हम बंगाली है तो बंगाली लोग हम लोग खाते हैं सब। इसमें मैं पानी डाला हूँ, अभी इसको एकदम तेज़ आंच में पकाएंगे दोस्तों। आलू पकने का है, बाकी baigan वैगन तो पक ही जाता है सब, आलू पकने का है। देखिए दोस्तों कितना अच्छा भाजी बना है। अभी इसमें आप उतारने का टाइम पे धनिया पत्ता डाल के आपको एक दो मिनट पकाने का, धनिया पत्ता डाल के ज़्यादा पकाने का नहीं दोस्तों, नहीं तो धनिया पत्ता का जो खुशबू होता है वो निकल जाता है। देखिए सब्जी बन गया। जो आलू होगा ना उसको थोड़ा तोड़ दीजिएगा, मैं आपको तोड़ते हुए नहीं दिखाया हूँ, लेकिन आप तोड़ दीजिएगा तो थोड़ा जो उसका जो पानी होता है ना वो गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा। baigan होगा ना वो सब मत तोड़िएगा। देखिए मैं ताज़ा वाला धनिया पत्ता लिया हूँ, उसको डाल दिया हूँ अच्छे से। और दोस्तों प्लीज़ मैं बोलने में कुछ गलती करता हूँ और कुछ गलत बोल देता हूँ तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा, आप लोग गुस्सा मत होइएगा जो कुछ भी बोलता है इसे प्लीज़ आप लोग मुझे बता दीजिएगा जो मैं क्या गलती बोलता हूँ। प्लीज़ आप लोग प्लीज़ गुस्सा मत होइएगा जो मैं कुछ भी बोल रहा हूँ, लेकिन मैं कुछ बोलने में गलती करता हूँ तो प्लीज़ आप मुझे बताइएगा। और आप लोग गुस्सा मत होइएगा, प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा और अच्छा लगता है तो लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा और सब्सक्राइब तो करिएगा ही, वो तो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो करेंगे तो मैं जब वीडियो डालूँगा तो आपके पास पहुँच जाएगा। चलिए देखिए मेरा तो सब्जी बन के रेडी हो गया दोस्तों। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगला वीडियो पे। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए।